नमस्कार दोस्तों कारमेगार के आज के वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों जो एमजी हेक्टर प्लस यानि कि सेवन सीटर जो गाड़ी आई थी उसका एक राइवल टाटा सफारी है हाला कि टाटा सफारी की हम बात कर सकते हैं राइवल उसका एक सुव इसको एक कंपरिजन करके देखते हैं लेंथ विड़ थाइट की कोई लंबी चोड़ी बात नहीं है वो तक्रीम निक जैसी ही है बात करेंगे दोस्तों जो आज तक किसी नहीं की होगी इंटीर के अंदर क्या-क्या स्पेसिस हैं लेग रूम फर्स रो का सेकिंड रो का थर् और अगर हम यहीं एमजी हेक्टर के अंदर दे तो 88 x 68 है हेडरूम के अगर बात करों तो 100 x 96 है एमजी हेक्टर के अंदर 97 x 92 है शोल्डरूम 135 mm का है और एमजी हेक्टर में 136 mm का है जो ज़्यादा फर्क नहीं नजराता हमें सीड बेस की जो लेंथ है उसको 50 mm का दिया गया है सफारी के अंदर एमजी हेक्टर के अंदर 55 mm का दिया गया है बैक रेस्ट की जो हाइट है उसको 62 mm है सफारी के अंदर और हेक्टर के अंदर भी वो सेम है second row के अगर मैं बात करूँ तो दोस्तो leg room के अगर बात करूँ 97 into 72 यानि कि थोड़ी सी ज़्यादा और स्पेस दे दी गई है सफारी के अंदर और वहीं पे अगर हम mg hectare में देखा तो इससे भी ज़्यादा 100 into 78 की स्पेस हमें मिल जाती है second row के अंदर leg room की head room के अगर बात करूँ तो 97 freaking में हैं सफारी के अंदर वहीं बात कर से इ celebration से रिखके इनलता है हमें इस 스र्फ के अंहेंést मुलता है अगरिंग में कि है यानि कि कुछ निकर आफ़े डहीं कि हमारे पेता होग की ऐए हमारे पास है 230 mm का शोल्डर रूम हमें हेक्टर के अंदर मिलता है अगर करूं सीट सीट बेस की हाइट की तो पचास की है यानि कि कुछ नि कि अगर सीधे तौर बात करें तो पचास की है हमारे पास सफारी में और 54 mm की हमारे पास है mg हेक्टर के अंदर बूट बैक रेस्ट के अगर हाइट के बात करो तो 60 mm और 62 mm को ज्यादा फरक नहीं है 62 mm थोड़ा से 2 mm ज्यादा है mg हेक्टर के अंदर अगर बात करो थर्ड रो की तो 90 इंटू 67 की जो लेग रूम है वो मिल जाती है हमें टाटा सफारी के अंदर और 18-50 मिलती है यानि कि प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो तीसरी रो को प्रैक्टिकली अगर साबित करती है गाड़ी तो वह सफारी अगर इसमें हेडरूम की बात करो तो 18 mm को ज्यादा फरक नहीं है अगर शोल्डरूम की बात करों तो 120 और 125 mm यानि कि बोडी का जो डिजाइन है उसके हिसाब से थोड़ा सा फाइदा एमजी हेक्टर एक पैरलल सीधा बॉक्सी डिजाइन का फाइदा उठा के ले जाती है 125 mm का शोल्डरूम हमें मिल जाता है थर्ड रो के अंदर एमजी हेक्टर में सीट बेस की अगर बात करो तो 47 mm का सीट बेस है सफारी के अंदर और 40 mm का सीट बेस है हमारे पास एमजी हेक्टर के अंदर यानि की कुल मिला के अगर देखा जाए तो तीनो गाड़ियों के अंदर दोनों गाड़ियों में leg space boot space के अगर मैं बात करूँ तो वहां पे जाके अगर boot space की बात करूँ तो वो दोस्तों length width height अगर boot space के अगर देखें तो 190, length width और height 190 मिल जाती है सफारी के अंदर और हमें mg hectare के अंदर 100, 141, यानि कि इसकी चुड़ाई के अंदर काफी ज़्यादा फर्क मिल जाता है हमें जो mg hectare के अंदर हमारी boot space हो ज्यादा utilize करने वाली space नहीं है as compared to tata safari अगर बात करें इनकी कीमतों की तो safari की कीमते 14,64,000 पे से लेके 21,25,000 पे तक खत्म हो जाती हैं जिसके अंदर 6 variants आ जाते हैं जिसके अंदर की XE, XM, XMA, XT, XT+, XZ, XZA, XZ+, XZ+, A यह सारे दोस्तों वेरिंट्स आ जाते हैं टाटा safari के अंदर लेकिन अगर हम mg hectare की बात करें तो उसके अंदर 13,34,000 से लेके 19,12,000 पे तक वो खीमतें पढ़ जाती हैं यह गाड़ी सस्ती क्यों पढ़ती है क्योंकि दोस्तों इसके अंदर हमें petrol variant भी मिल जाते हैं इसके अंदर 6 seatr के अंदर वेरिंट तीन है जिसके अंदर की super smart और sharp variant है 7 seatr के अंदर हमारे पार 4 variant है जो की style, super smart और select यह 4 variant हमें मिल जाते हैं 7 seatr variant के अंदर अब सफारी के पास सिर्फ और सिर्फ एक 2.0 लिटर का इंजन है जिसके अंदर की 170 पीएस की power 350 के साथ मिलती है जिसमें 6 speed का manual transmission और 6 speed का ही automatic transmission हमें मिल जाता है वहीं पे अगर हम mg हेक्टर की बात करें तो 3 तरह के हमें engine मिल जाते हैं जिसके अंदर की हमारे पास 1.5 लिटर का turbo 1.5 लिटर का turbo जो इसके साथ 648 वल्ट की battery दो engine यह होगे दोनों patrol में तीसरा engine एक और हमारे पास मिलता है 2.0 लिटर का है जो की 170 अनम की है कि अगर आपको automatic weinon चाहिए पेटرोल के अंदर गाड़ी चाहिए तब आप mg हेक्टर पर चाहिए अगर आपको automatic चाहिए डीजल में भी चाहिए तो या तो काफी साहा है कि यह जीजे हो जाती है टाटा सफारी के अगर बात करूँ दोस्तों पेट्रोल इंजन की जो 1451 सीसी का वो इंजन है 143 PS की पावर 250 NM की टॉक के साथ जनेट करता है हाला कि दोनों जो इंजन है पेट्रोल के वो सेम टॉक वाले हैं लेकिन उसके अंदर 48V की जो बैटरी है दूसरे वाले इंजन वो काफी हट तक उसकी जो किशमता है जो माइलेज है वो ज्यादा अच्छी थोड़ी सी बहतर कर देती है अगर बात करों दोस्तों लेंथ विड्थ हाइट की तो एक जैसी ही है तकरीबन 4661 सफारी की लेंथ है 4720 लेंथ है एमजी हेक्टर की 1894 विड़ टाटा सफारी की है 1835 विड़ एमजी हेक्टर की है 1786 हाइट टाटा सफारी की है और हेक्टर की 1760 है यारिक अगर कुल मिलाके देखाई जो प्रोपोर्शन तकरीब नेक जैसे हैं दोनों गाड़ियों के अगर देखें वील बेस की बात करूं तो 2750 mm का एमजी हेक्टर का वील बेस है और 2741 थोड़ा सा अच्छा थोड़ा सा ग्रिप वाला एक वील बेस लेके चलती है टाटा सफारी दोनों के पास ही 607 सीटर की सुविधाएं दोनों के पास उपलब्ध है और लेकिन बोस सीट्स की एक कहते हैं टाटा वाले कि हमारे पा पास नहीं है एक थोड़ा सा प्लसमेंट ये भी टाटा सफारी लेके चलती है दोनों के पास अगर कॉमन फीचर की बात कुरो तो टॉप वेरिंट के अंदर पैनारोमिक सन रूफ है टास्क्रीन इंफोर्टेन में सिस्टम कोनेक्टेड कार के फीचर्स ट्रेक्शन कंट्रो सिस्टम हमारे पास टाता सफारी इंफोर्टेनमें सिस्टम हमारे पारम चेंट और इंटा सिस्टम से हमें नहीं छोड़ी गई इंफिनेटी का प्सक्री बात की तो हमस Boom ये दो चीजे हमारे सामने आती हैं, अगर हमें गाड़ी चाहिए ऐसी जो की हमें डीजल में आटोमेटिक चाहिए और एक टाटा का भरोसा चाहिए तो फिर हम टाटा की सफारी के उपर जा सकते हैं, आइधर एक नई टेकनोलोजी की कनेक्टिड कार के फीचर्स की थोड़ा अच्छे से लुक वाली गाड़ी चाहिए जिसके अंदर की पेट्रोल की सुविधा भी हमें मिल जाए जिसके अंदर की पेट्रोल के अंदर हाइब्रिड की सुविधा या हमारे पास पेट्रोल के अंदर ही आटोमेटिक की सुविधा भी हमें मिले तो वो सारी कमिया आपक को यूटलाइज कियाने वाले गाड़ी देखनी है तो मेरे को थोड़ी सी थोड़ी सी बैटर लगती है टाटा सफारी आइदर दोनों गाड़ी के अंदर को इतना बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है कोई भी गाड़ी लेंगे तो आपको कोई निराशा नहीं होगी क्योंकि गाड़ी सफे ह्लाँ बेबाइज ही तो याव को पर acadar दोनों के सेम दोनों के सेम है एंचेल लोगे तो कैसे को दोर आइव इस नहीं है प्लीजल में अगर आपको गाड़ी स्वारों के ृपट्री ही की बात की अगर तो पर पज्hrad नगाकर अराम से ध्यान से गाड़ी झाल झाल